आप लोग जो यहाँ बाका के तारा मंदिर के परांगन में कत्रीत हुए हैं आप लोग का क्या हुद्देश हैं जी हम लोग राश्टी स्वक्षा ग्रही संग से जुड़े हुए हैं और यह आगामी आज की बैटक संग के द्वारा है आपका नाम सुबनाम हमारा नाम रुपेश कुमार हुआ और मैं राश्टी स्वक्षा ग्रही संग का जिलाद जक्ष के काड़े कर रहा हुद्द तो आज से पहले भी कुछ दिन पहले भी आप अपना रन्निती तयार कियो होंगे अंदोलन भी कियो होंगे लेकिन आपको ऐसा महसूस हुआ कि हम लोग के हीत में सरकार कुछ भी निरने नहीं लिया जा रहा है जिसके कारण आप परभाव साली अंदोलन करना चाहते हैं जी हम बिलकुल इस बात में सच्चाई है कि आगामी हम लोगों ने यहां पर भी बैठा किया और यहां से लेकर के हम लोगों ने दिली के जंतर मंतर में भी जाकर के धर्ना किया उसके बाद हम लोग पी एम हो गए भारत सरकार जलसन साधान मंत्रालेग पहुँचे और वहां पर हमने अपने जो मांग सुची है वो समर्पिती है लेकिन अभी तक जो हम लोगों की अपेच्छाएं हैं उसके अनुकुल कुछ वैसा नहीं मिल रहा है लेकिन हमें ये विश्वास है पुट विश्वास है कि आगामी सरकार हमारे आने वाले दोशार देनों में हमें कुछ बहतर परिणाम हमारे लिए सोचेंगे बहुत अच्छा और आप से मैं सवाल पुछना चाहता हूँ कि आपको ऐसा लग रहा है कि इस अंदोलन के बाद आपको सफलता मिलेगी या सच कहां तक बिलकुल यह इसमें हंडेट परसेंट सचाई है क्योंकि हम माननी प और आहवान किया गया हो उस मिसन पर हम कारी कर रहे हैं और हमें जैसे प्रधान मंत्री अपने मुक्त मुकारविंद से पहले भी कहे दे कि आपको स्वाधनता शैनानियों के तर्च पर दर्जा दिया जाएगा है ना तो हमें भी यह विश्वास है कि हमारे आने वाले भवि इसके विश्वास में हमारे बालवच्चे के विश्वास में कुछ विचार करें अगर वो विचार नहीं करते हैं इसके बाद जूल तो हम लोगों का धैर होना पड़ेगा और हम लोग एक विसाल आयोजन पटना के गंधी मैदान में जा करके करेंगे दर्ना प्रदिशन कर सिरी नरेंद्र मोदी पर आपको विश्वास है, पूरे संग को विश्वास है कि वो आपके लिए कुछ आपके हित में अच्छा ही सोचेंगे, आप उसे और प्रस्न है, ज्यादा तो समय नहीं लेंगे, क्या आप बता सकते हैं, जिलाद्यक्ष महोदय साहब कि आगे जो ध हाजिर हो भी बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी बहुत बहुत